आज बनाएंगे लीची जूस, लीची गर्मियों में ही मिलता है और ये बहुत टेस्टी होता है, इसका जूस बनाकर आप पीए, ये हिल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है, इसे हमने दो तरीके से बनाया है, तो आप किसी भी तरीके से इस जूस को बना सकते हैं, तो इसे इस किम्फी कर सकते हैं, इसे रखते हैं साइड में इस जूस-को बनाने के लिए हमने 500 ग्राम लीची लिया है अच्छे से इसे थो लिया है अब इसे छीट लेंगे अब पहले जालेंगे ब्लैंडिंग जार में, साथ में डालेंगे 10 बारा पुदीने के पत्ते, अगर आपको पुदीने का फ्लेवर ना पसंदो तो स्किप कर सकते हैं, एक बड़ा चमश नीबू का रश डालेंगे, दो बड़े चमश चीनी को हमने दो बड़े चमश पानी के साथ, ब्ला बनेगा, हमने इसे बहुत अच्छे से ब्लैंड कर लिया है, यह इए बड़े च्छनी में ट्राश रंस्पर करेंगे, थोड़ा सा पानी मिक्सी में डालेंगे और इसे भी डाल करके, बहुत अछ्छे से इसे चान लेंगे, चान लेने से, लीची के यारे से और और इसे गार्निश कर देंगे लीची और कटे हुए नीबू से तो लीजिए यह हमारा जूस बन करके तैयार है तो दूसरे ग्लास में हम डालेंगे वापिस से सब्जा सीड और इसे हम आधा ही लीची के जूस से भरेंगे और आधे में हम डालेंगे सोडा वाटर यह जूस भी पीने में बहुत टेस्टी लगता है एक बार आप जरूर ट्राइ कीजिए इसे भी गार्निश कर देते हैं लीची और कटे हुए नीबू के स्लाइस से आपको अगर बहुत ठंडा पसंद है तो उपर से आप थोड़ा सा बरब डाल सकते हैं तो यह जूस हमारा अ के लिए तैयार है तेस्टी है आप ट्राइज रूर कीजिएगा रिस्पी पसंद आती है तो लाइक शेर कमेंट कीजिएगा साथ में ऐसी बहुत सारी जूस की रिस्पी हमने आपके शाथ किया है सभी का लिंक हमने नीचे दिया है आप वहां से देख सकते हैं इसी तरह पंदेबाद